हम आदी सकती मावैशनों की कथा सुनाते हैं मावैशनों रूप में क्यूं आई ये हम बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का तेता युग में बढ़े गया दैतियों का आत क्या चार होने लगी थी विजय धर्म की धर्म रहा था सभी देवताओं को थी फिर मा की यादा आई सरस्वती लच्मी और काली मा तीनों आई तीन देवियों ने मिलके कन्या का बनाया रूप ना देखा और नहीं सुना कभी ऐसा था स्वैरूप हात जोड बोली कन्या है माता बतलाओं मुझे बनाने का परियोजन क्या है जदा समझाओं सभी देवता जैका रामाता का लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं आवे श्वरूप में क्यूं आई ये हम बतलाते हैं है पावन माता धां यह बनते विगडे का है पावन माता धां यह बनते विगडे का तीनों माता बोली इक राजारत ना सागर कन्या रूप में लेलो जनम तुम जाके उनके घर फिर कन्या ने तीनों के आदेश कमान किया राजा रतना सागर के घर जाके जनम लिया त्रिकुटा और वैश्न भी उस कन्या का नाम पड़ा अदबुत कन्या जनमी राजा प्रसन हुआ है बड़ा यक्य हवन भी करता राजा और कभ करें सिकार खेल खेल में राजा ने कई पसु पच्छी दिये मार सौक में कई निर्दूस प्राणी मारे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं आवे शुरूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यह बनते विगड़े का सौक पिता का वैजनमी को तो रास नहीं आया क्यूं करते वद निर्दूसों का पिता को समझाया अगर आप ना दे सकते हो निर्जीवों को प्राण किस हक से फिर आप हो लेते इन जीवों की जान बेटी के जो सुने विचार वो हर सित बड़ा हुआ वैश्नो धर्म का उस दिन से धर्ती पे जनम हुआ किसी कवधना करना राजा हुक्म सुनाते है पावन कथा सुनाते है मावैश्न रूप में क्यूं आई ये हम मतलाते है है पावन मा का घाम यहां बनते बिगडे का है पावन मा का घाम यहां बनते बिगडे का पिर भगती के मार्ग पे कन्या का मन आया करना है मुझे को तप माता पिता को समझाया सुनकर बेटी के मचनों को माता हुई बेचै बिना तुमारे बेटी हमारे कटे नहीं दिन रहे घोर तपस्या जंगल में तुम कैसे कर पाओगी देख के नर्भक्ची पसों को बेटी डर जाओगी घबराओ ना माता मुझे को देदो आशिरवार परियोजन इस धर्ती पर आने का मुझे है याद ना चाहते हुए मात पिता अग्या दे जाते है पावन कथा सुनाते है मा वेश्ण रूप में क्यों आई ये हम मतलाते है है पावन मा का धां यहां बनते विगड़ेगा मात पिता की आग्या लेकर वन को किया प्रस्थान सागर तट पर जाकर करने लगी प्रभू का ध्यान अनजल उसने चाग दिया छोड़े संसार के काम घोर तपस्या करने लगी वो रटे राम ही राम राम लखन सीता के खोज में सागर तट आए देख के कन्या की भगती को मन में हरसा है क्या चाहती हो है कन्या तुम मुझे को बतला बोली अरधांगिनी रूप में मुझे को अपना इस युग में पतनी मेरी सीता राम बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावेश्ण रूप में क्यूं आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़े का है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़े का बोले राम हे कन्या तुम्हारा तपना हो बेकार कल युग में जब कल की रूप कलेंगे हम मोतार फिर तुमको अरधांगी निरूप में हम तो अपनाएंगे इच्छा पूरण होंगी कल की रूप में जब आएंगे त्रिकूट पर बत पर जाकर तब तक तुम वास करो भकतों का उद्धार करो दुष्टों का नास करो वहां वैश्नो देवी नाम से तुम जानी जाओगी सकल स्रिष्ट में हे कन्या तुम ख्याती पाओगी राम प्रभू फिर त्रिकूटा को ये वर दे जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वैश्नो रूप में क्यों आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे कां सिरी राम के आँग्यां का मा पालन है करती वैश्नो देवी रूप में माता सबके दुख हरती स्रंथा भावस जो भी आता है इनके दर्वार सारे कश्ट हरे माता और खुसियां मिले अपार तीनो रूप में यहां बिराजे जग की रखवाली मात सारदा महा लक्ष्मी और महा काली जिन भगतों को होता वैश्नो माता पे विस्वास नहीं तूटने देती माता बेटों की कोई आस तभी तुदर सन करने भक्त लाखो आते हैं मावन कथा सुनाते हैं मावेश्न रूप में क्यों आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का कटरा से कुछ ही दूरी परहन सालीक का माता का एक भक्त हुआ था जिसका स्रीधरना माता के चर्णों में उसकी ऐसी लगी लगन छोटी छोटी कन्याओं का करता था पूजन गंगा जल से कन्याओं के पैरों को धोता करवाता भोजन उनको चाहे खुद भूखा सोता अतिनिर धन होकर भी सबका करता था सम्मान एक ही चिंता थी उसको ना थी कोई संतान माता के चर्णों में नित अरदास लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावे शुरूप में क्यों आई ये आम दिलाते हैं है पावन मा का धां यह बनते विग्डे कां है पावन मा का धां यह बनते विग्डे कां भक्त सिरी धर के मन में फिर एक दिन उठा सवां भक्ती में क्या दोस है मेरी करती नहीं खयाल क्यों नहीं देती दरसन मुझे को ये तो बत लाओं सच्चा दास तुम्हारा हूं मा मुझे को अपनाओं बोला सीस जुका कर मैंने अब मन में ठानी जब तक दरसन ना दोगी ना खाओं अनपानी रोज की तरहा किया उन्होंने फिर कन्या पूजन कन्या रूप में माता के उनको हो गै दरसन हाथ जोड कर कन्या से कुछ पूछन चाहत है पावन कथा सुनाते हैं आवेश्व रूप में क्यूं आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यह बनते बिगड़े का है पावन मा का धां यह बनते बिगड़े का कौन अलो किक सकती है ये ना वो पहजाने करते प्रश्ण इससे पहले खुद ही लगी बतलाने है मेरा आदेश की सारा गाउं को बुलवाओ मेरे नाम से कुटिया में भंडारा लगवाओ जो भी मिलता जाए उसको दे दे ना न्योता भोजन करवाने से बड़ा कोई पुन्य नहीं होता मन ही मन सोचे स्रीधर ये कैसे हो पाएगा छोटी सी कुटिया में कैसे सारा गाउं आएगा अतिनिरधन ते स्रीधर चिन्ता में पड़ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बत लाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़ेगा है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़ेगा है जग जननी माता तुम ही रखना मेरी लाज कठिन पर इच्छा है मेरी मुझको लगता है याज घर घर जाकर नी मंत्रड वो सबको दे आया भैरोनात का डेरा भी था रस्ते में पाया हाथ जोड कर बोला कल भंडारा लगवाऊंगा सारे गाओं के संग आपको भोजन करवाऊंगा बोले भैरोनात है स्रीधर क्या तुमने पाया फूटी कोडी नहीं है कैसे बंडारा लाया उस कन्या के बारे में स्रीधर बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मावेश्न रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धाम यह बनते बिगडे का है पावन मा का धाम यह बनते बिगडे का सुन स्रीधर की बात अचमभित भैरों बड़ा हुआ गोरखनात गुरू को सारी बात बताने लगा बोले गोरखनात की देखे कौन है वो कन्या करते हमको त्रिप्त अभी तक कोई नहीं जन्मा अपने सिस्यों संग हम स्रीधर के घर में जाएंगे देखते हैं वो कैसे हमको भोजन करवाएंगे भैरों और गोरख अपने सब चेलों संग आएं बनेह चपन भोग देखके वो तो चकराएं कुटिया उतनी बढ़ जाती जितने जन आते हैं मावन कथा सुनाते हैं मावेशन रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का देखा के एक कन्या सबको भोजन रही खिला ना साधारन कन्या ये मन में संदेह हुआ बोले गुरु से भैरो इसका लेना पड़े इंतहान है साधारन कन्या कोई मैं नहीं सकता मान बोले भैरो कन्या से ये भोजन नहीं है खास पीने को हम चाहिए मदिरा और खाने को मास कन्या बोली है भैरो क्या तुमको नहीं विवेक ये है वैश्नो भंडारा क्या नहीं रहे तुम देख फिर भैरो कन्या का हाथ पकड़ना चाहते हैं मावन कथा सुनाते है मावै शुरूप में क्यों आई ये अम्रत लाते हैं है पावन माता धां यह बनते विगड़े का है पावन माता धां यह बनते विगड़े का हाथ पकड़ना चाहां कन्या हो गई अंतर ध्यान पर अपने तप पे भी था भैरों को बड़ा अभिमान गर्ब जून की गुफा में माता फिर जा कर गई पैर खोज निकालूंगा मैं तुमको भैरों रहा था है गुफा के द्वार पे एक साधू ने भैरों को समझाया लौट जवाप इस भैरों अरना काल तेरा है आया क्रोध में भरके भैरों ने उस साधू को दुदकारा क्या मुझे को तुम नहीं जानते भैरों नाम हमारा करते काम है पूरा जो जिद पे यण जाते हैं मावन कथा सुनाते हैं मावे शुरूप में क्यूं आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यह बनते विगडे का है पावन मा का धां यह बनते विगडे का भैरों नात ने उस साधू की बात नहीं मानी हट करके घुस गया गुफा में वो भैरों अभिमानी माता कुँ आभास हुआ अपना तिर सूल उठाया गुफा के पिछले भाग में जाकर रस्ता एक बनाया कहां गई वो कन्या भैरों होने लगा बेचैं जब तक भेद नहीं जानूंगा आये न मुझे को चैं त्रिकूट परबत की गुफा में वित्त मान थी मान कहां छुपेगी कन्या तेरा पीछा छोडू ना लांगुर वीर को पहरे पे फिर भैरों पाते हैं मावन कथा सुनाते हैं मावेश्ण रूप में क्यों माई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का है पावन मा का धां यहां बनते विगडे का लांगुर वीर को फिर भैरों ने युद्ध के लिलल कारा का हाथ पीछे हटने वाले दिया जबाब करारा लेकिन लांगुर वीर में भैरों पढ़ने लगे भारी क्रोध में भरके आगई माता अश्ट भुजा धारी वध करने को भैरों का माता हो गई मजबूर काट दिया सर भैरों नात का गिरा वो जाके दूर भैरों को अपनी गलती का फिर आभास हुआ किये कराए तपका मेरे माता नास हुआ माता से बिंती करके वो माफी चाहते हैं मावन कथा सुनाते हैं मावेश्ण रूप में क्यों आई ये हम बतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का है पावन मा का धां यहां बनते बिगडे का करुणा मैं मात ने फिर भैरों को माफ किया भूल को कर दिया माफ तेरी मैंने इंसाफ किया है भैरों ये तब तेरा यू व्यर्थ न जाएगा जो मेरे दर्सन करेगा वो तेरे दर भी आएगा माने जाए मेरे दर्सन तेरे बिना धूरे मेरे बाद तेरे दर पे आए तभी वो होंगे पूरे इसलिए जो भक्त बैशनों द्वार पे आते हैं माता के दर्सन कर भैरो मंदिर जाते हैं जोर जोर से जैखारा माता का लगाते हैं बावन कथा सुनाते हैं वावे श़ौरोप में क्यूं आई ये हम बतिलाते हैं है बावन माता धां, यहाँ बनते बिग्डे का सपने में आकर मौने स्री धर को दिया वर्दा चार पुत्रों की घर में तेरे हो जाए संता युगों युगों तक पूजा मेरी तेरा वंस करेगा ना ही रहोगे निर्धन तुम ऐसा भंडार भरेगा माता के वचनों को सुनकर स्री धर धन्य हुए सब इच्छाएं हो गई पूरी अतिप्रैसन हुए तब से अब तक स्री धर वन सही करता मा की पूजा वैश्नों धाम सा इस दुनिया में धाम नहीं है दूजा हो जी सुरेस और डीयस पाल तुसीस जुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं मा वैश्न रूप में क्यों आई ये हम मतलाते हैं है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़ेगा है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़ेगा है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़ेगा है पावन मा का धां यहां बनते बिगड़ेगा